हालो गाईस सुभा का टाइम है गूद मॉर्निंग कैसी है आप लोग आई होप आप लोग ठीक होगे और मैं रोज की तरह आज भी अपनी साथ पर आ गई हूं सुभी उखते ही तो मोचम का आज भी आसा है दोस्तों यह देखे आज भी कितनी धुंद पड़ी हुई है यह दे लोग बोलते हैं कि आई बसंत और पाला उडंत बट यहां पे थो पाला देख लेजिए कितना पड़ रहा है और पूरा धुंद से कवरों रखा है तो अभी मैं ना तो नहाई हूं ना कुछ थोड़ी देर में आपको मिलती हूं नहाद होके और फिर चलते हैं हम लोग मंदिर आये मेरे साथ फ्रेंड्स तो तो जी मैंने नहा लिया है और मैं हूं रेडी बिल्कुल मंदी जाने के लिए तो चलिए फ्रेंड्स चलते हैं मेरे साथ मंदिर आये चलते हैं मेरे साथ मंदिर और डोलू भी ले लिया है मैंने जला पित करने के लिए और अभी हम करते हैं रास्ते में देख सकते हैं लिए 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 सकते हैं मंदर में माथा टेक लिया है और हम बापिस चलते हैं यह आप देखिए बहार डोग बैठा हुआ है तो इसलिए हम इसको बंद कर देते हैं दरवाजी को ताकि अंदर ना जा सके मंदर का सबी लोग दरवाजा बंद कर देते हैं ताकि जो डोग वगरा है वो अंदर ना जा सके क्योंकि इस मंदर में पुझारी जी नहीं बैठते हैं । तो इसलिए दो चलिए फ्रेंड्स घर पे चलते हैं। प्रेंड्स इसके बाद रहे हैं। बढादे जार्णान के लिए लापाज हारि, अना को अपर जार्णादान है, अना कर आदे हैं आपर देवार्णान है कर दो एंद जार्णान के लाजा है कर दो में कर दो, तो पो पूलाइव कर दो कर दो कर दो प्योग कर दो अबादी नग कर दो तो पहुंच चुकी हूं मैं मामा के घर मैं मुमी और पापा और यह इनका वगीचा है मामा का तो उसके बाद दोस्तों मैं आई हूं थोड़ा बाहर घुमने के लिए और यह देखिए यह आमले का पेड़ और नीचे आमले वी गिरे हुए यह देखिए कितने मोटे मोटे आमले गिरे हुए है यह देखिए यहाँ पर एक डॉक था जो की रेस्ट कर रहा था तो मैंने इसको भी कैप्चर कर लिया का मैं तो जब तक मैं घुमती हूं गाईज आप प्लाइज मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिए और दिखने के थैंक्स फॉर वाचिंग फ्रेंड्स मिलते हूं आपको अपने नए व्लोग भी